प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने सुक्रवार को पेरिस ओलंपिक 2024 में देश का प्रतिनी धित्व करने वाले भारती एथरीटों से बातचीत की भारत फ्रांस की राजधाने में करीब 120 एथरीटों को इस उमीद के साथ भेजेगा कि यह दल टोक्यो ओलंपिक खेलों में जीतेगे साथ पदकों की संख्या को बेहतर कर सकेगा इस दोरान ओलंपिक 2036 की मेजबानी की भारत की दावेदारिक काम्याब रहने को लेकर आस्वस्त प्रधान मंत्री ने पेरिस ओलंपिक जा रहे खिलाडियों से इस दावे को मजबूत करने के लिए पेरिस में बेवस्थाओं का अनुबव साज़ा करने का आगरह किया खिलाडियों से बातचीत की दोरान प्रधान मंत्री मोदी ने पेरिस ओलंपिक की तयारियों में जुटे निरत चोपड़ा से मज़ा की अन्दाज में कहा की उन्होंने अभी तक चूर्मा नहीं भेजा जिस पर ओलंपिक और विश्व चैंपियन भाला फेक स्टार ने इस बार उन्हें चूर्मा खिलाने का वादा किया हम बताईगे हैं अभी बाहर हैं जर्मनी में और ट्रेनिंग बहुत अच्छी चल रही है इस बार मैं काफी कम कंपिटिशन खेल ला हूं क्योंकि बीच-बीच में मुझे एक इंजरी हो रही है पर अभी काफी बैटर है भी कुछ दिन पहले मैं फिल्लैंड में कंपिटिश कर गे जाएं पैरिस में और हंड़िड परसेंट अपनी कंट्री के लिए क्योंकि चार साल में आता है मैं सब भी एथलेट्स को भी बोलना चाहूंगा कि चार साल में मोका मिलता है और अपने अंदर घुश के उस चीज को निकाले कि क्या वो चीज है जिससे हम अपना बैस् क्योंकि मेरा टोक्यो मेरा पहला ओलमपिक्स था और पहले ओलमपिक्स में भी अचा रिजल्ट रहा गोल्ड जिता देश के लिए और उसका रीजन मैं मानता हूं कि यह है कि मन में डर नी था निडरों के खिला और बहुत ही बिलीव था खुद पे कि ट्रेनिंग बहुत होंगा लेकिन अगर हम खुद को पहचान ले कि हां हम इतनी मेहनत कर रहे हैं अपने घर बार को छोड़ के तिनी दूर हैं तो कुछ भी पॉसिबल है जी चलिए बहुत बड़िया टीप दिये हैं सबको बैं आपका धन्यवाद करता हूं और आपको सुब काम लाई देता हूं आपका स्वास अच्छा रहे हैं एक महिने में को नई इंजरी न हो भाई बिल्कुल जर्वाई कोशिस कर रहे हैं